Education point में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम ऐसे पढ़ेंगे, ऐसे जो कि paper 6 के लिए इम्पोर्टेंट है। तो आज का ऐसे का टॉपिक है 21वीं सदी का भारत। दोस्तों, सबसे पहले चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए। अब हम देखते हैं 21वीं सदी का भारत से आप क्या समझते हैं और 25 नंबर के जो प्रश्न है उसको उसमें कितना उत्तर लिखना है कि आपको अच्छे मार्क्स मिल जाएं। तो ये है दोस्तों, जिस प्रकार हम इसको सबसे पहले भूमिका इसको समझते हैं कि क्या कैसे लिखना है, क्या किन किन शब्दों को हाईलाइट करना है। तो जिस प्रकार 19वीं सदी को ब्रिटेन का समय कहा जाता है, 20वीं सदी को अमेरिकन सदी कहा जाता है, उसी प्रकार 21वीं सदी भारत की है। 21वीं सदी में सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, वैज्ञानिक कोई भी क्षेत्र ऐसा नहीं है जिसमें भारत ने प्रगति ना की हो। आईबीएम की इंडियन सेंचुरी रिपोर्ट के अनुसार भारत एक तेज़ी से बढ़ने वाली पांचवी अर्थव्यवस्था है। भारत एक तेज़ी से बढ़ने वाली पांचवी अर्थव्यवस्था है। आने वाले वर्षों में भारत को सर्वाधिक उन्नति करने वाले देशों में शामिल किया गया है। दोस्तों, ये आपकी भूमिका हो गई। आपको स्टार्टिंग में ऐसी भूमिका जमा कर लिखनी है और आप इस प्रकार से लिखेंगे तो अच्छे नंबर मिलेंगे। 21वीं सदी के भारत के बारे में चर्चा कर रहे हैं। नीति आयोग के सीईओ अमिताभ कांत के अनुसार 2037 तक भारत 10% की आर्थिक वृद्धि दर प्राप्त कर 10 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बन जाएगी। क्या लिखा है नीति आयोग के सीईओ के अनुसार 2037 तक, दो, दोस्तों इन्होंने 2025 तक का कहा था, 2025 तक भारत 10% की आर्थिक वृद्धि दर प्राप्त कर 10 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बन जाएगी। साथ ही बढ़ते प्रत्यक्ष विदेशी निवेश, जिसको एफडीआई भी कहा जाता है, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश का लाभ भी अर्थव्यवस्था को प्रगतिशील बनाएगा। चिकित्सा के क्षेत्र में हमारे देश में सभी बीमारियों का इलाज, जांच के लिए मशीनों की व्यवस्था उपलब्ध है। कोरोना काल में भी स्वास्थ्य सुविधाओं की बेहतर गुणवत्ता के कारण भारत में मृत्यु दर कम रही। पोलियो जैसी खतरनाक बीमारी से विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भारत को 2013-14 में मुक्त घोषित किया है। ये दोस्तों इन्होंने 21वीं सदी के हम भारत की बात कर रहे हैं, तो पहले हमने यहाँ पर इकोनॉमी के बारे में बात कर ली, इकोनॉमी के बारे में बात कर ली, उसके बाद हमने यहाँ पर हेल्थ सेक्टर के बारे में बात कर ली, और फिर है तकनीकी के क्षेत्र में डिजिटल क्रांति का दौर प्रारंभ हुआ। प्रशासन की सभी जानकारियां हमें कंप्यूटर की एक क्लिक के माध्यम से प्राप्त हो जाती हैं। ई कॉमर्स के माध्यम से हम घर बैठे कोई भी वस्तु खरीद सकते हैं। तो वहीं कृषि के क्षेत्र में नवीन सिंचाई तकनीक, उन्नत बीज, हाइब्रिड बीज, हरित क्रांति, जैविक कृषि, उन्नत संग्रहण क्षमता के कारण भारत खाद्यान्न के मामले में भी अग्रणी स्थान रखता है। रक्षा के क्षेत्र में हमारी तीन सेनाएँ जल, थल व वायु विश्व की अग्रणी स्थान रखती हैं। हाल ही में हमने सबसे कम वजन के लड़ाकू विमान तेजस को बनाने में भी सफलता प्राप्त की है। अंतरिक्ष के क्षेत्र में भारत के अंतरिक्ष अनुसंधान व विकास संगठन जो जिसका नाम इसरो है, इसरो द्वारा भी चंद्रयान फर्स्ट चंद्रयान फर्स्ट, चंद्रयान टू, मंगलयान आदि के माध्यम से भी कीर्तिमान रचा है तथा एक साथ 104 उपग्रहों को भी पीएसएलवी के माध्यम से भेजने का रिकॉर्ड भारत के नाम पे है। तो वहीं शिक्षा के क्षेत्र में आईआईटी, आईआईएम, एनआईटी, मुक्त विश्वविद्यालय, केंद्रीय विश्वविद्यालय आदि से तथा शिक्षा का अधिकार अधिनियम व सर्व शिक्षा अधिनियम के माध्यम से स्कूली शिक्षा को प्रोन्नत बनाने का प्रयास किया जा रहा है। इसी प्रकार 21वीं सदी का सुपर पावर बनाने में और विकास की ओर अग्रसर होने में मदद करती है। इस प्रकार 21वीं सदी का भारत भविष्य के लिए बहुत स्वर्णिम है। दोस्तों, चूंकि यह निबंध लिखा गया है, इसमें इन्होंने सिर्फ लाभ ही लाभ, मतलब सिर्फ अच्छाई ही अच्छाई लिखी है, जबकि निबंध जो है वह हमेशा संतुलित होना चाहिए। निबंध में सारे आयामों को कवर किया जाना चाहिए। जैसे इसमें आप ये भी लिख सकते हैं कि 21वीं सदी में भारत के समक्ष कौन-कौन सी चुनौतियां हैं, उन चुनौतियों का जिक्र कर सकते हैं। साथ ही साथ चुनौतियों से लड़ने के लिए भारत सरकार द्वारा क्या-क्या प्रयास किए जा रहे हैं, या फिर चुनौतियों के अलावा आप ये भी जिक्र कर सकते हैं कि भारत ने भारत की जो है सफ़र कैसा रहा, 21वीं सदी के भारत में भारत को अन्य किन-किन देशों से मुकाबला करना पड़ेगा, या फिर अर्थव्यवस्था में कौन-कौन सी जो है समस्याएं आ रही हैं। तो ऐसे आपको एक वर्सेटाइल लिखना चाहिए आंसर। जैसे अभी यहाँ पर पूरा जो है अच्छा ही अच्छा ही लिखी, लाभ ही लाभ लिखे हैं कि भारत आ, कैसे अच्छा है, लेकिन इसके साथ साथ चुनौतियाँ, समाधान इत्यादि भी लिखेंगे तो इसमें अच्छे नंबर मिलेंगे। दोस्तों आई होप आपको ये सीरीज पसंद आ रही होगी। मेंस के लिए अब हमारे वीडियोस थोड़े कम हो गए हैं, लेकिन आप चिंता मत करिए, जब तक मेंस चलेगा तब तक हम आपके लिए अच्छे वीडियो लाने के लिए निरंतर प्रयासरत रहेंगे। इस वीडियो की निःशुल्क फ्री पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल का भी नाम winners education point है। एक बार और स्क्रॉल करके आप देख लीजिए 21वीं सदी का भारत, और यहाँ पर पहले अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में, तकनीकी के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में, रक्षा के क्षेत्र में, कृषि क्षेत्र में, अंतरिक्ष, शिक्षा इत्यादि सभी क्षेत्रों में बताया। दो पेज में यह निबंध काफ़ी है, आप चाहें तो 2.5 पेजेस या 3 पेजेस तक में लिख सकती हैं। तो चलिए दोस्तों, thank you for watching.